किस शान से अल्ला ने उतारे है मुहम्मद हर दोर में हर शक्स को प्यारे है मुहम्मद असलाम अलेकुम गुड मॉनिंग कोई नूर मैं हूँ आपकी होस्ट इरम सफदर नाजरीन आज जुबारा रभी ओल का दिन है आज तमाम मुसल्मानों के लिए ईद का दिन है आप सब को ये दिन बहुत मुबारिक हो नाजरीन आला ताला ने इंसानों की रहनमाई के लिए अन्बिया कराम का सिलसला शुरू किया ये सिलसला हजरत आदम लिह इसलाम से शुरू हुआ और हजरत मुहम्मद सल यलिह वाली वाली वाए वासलम हमारी आखरी नबी है تمाँ मुसल्मान आज के दिन मुखलित तरीकों से अपनी खुशी का इजहार करते हैं इसबारे में भी आज बात करेंगे हमारी साथ हमारे बड़े passarتي हमां मौनुम्मद नासिर कयूम, थैंकियू सोमद जनाब आपका, आप हमारे शो में आएं, और इनके साथ हमारे बड़े प्यारे नाथ खान मौझूद हैं, हाफिज मुहम्मद सफदर कादरी, बहुत शुक्रिया जनाब आपका, और मेरी बड़ी प्यारी महमान इस वक्त हमारे साथ मौझूद आपका, और इनके साथ हमारी बड़ी प्यारी महमान मौझूद हैं, मेविश सफदर साइबा, बहुत शुक्रिया आपका, प्रोग्रम का आगास हम हम्द से करेंगे. आपका, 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 आप जिन लोगों पे है इन आम तेरा उन लोगों में लिखे दे नाम मेरा उन लोगों में लिखे दे नाम मेरा महशर में मेरा रह जाए बर्म महशर में मेरा रह जाए बर्म अल्लाह करम अल्लाह करम मेरी आने वाली सब नसले तेरे गर आए तेरा गर दे के तेरे गर आए तेरा गर दे के असबाब हो उनको ऐसे बहम असबाब हो उनको ऐसे बहम अल्लाह करम माशाला सुछानला आज बारा रभी अलवल है तो आज आपकी परदाइश का दिन है तो कुछ मौज़ात हुए रूनमा हुए मैं चाहूंगी आप उस बारे में बहुत शुक्रिया कोहिनूर चैनल का जिसने इंतहाई खुबसूरत दिन जो अगर ये दिन नसीब ना होता तो कोई भी दिन नसीब ना होता अगर ये लम्हे काईनात को नसीब ना होती तो कोई लम्हे काईनात के अंदर मुमकिन ना थे नभी अकरम सुरापा मौजजा और सरकार दौालम अच्छी पेदाइश और इस मौके के उपर अपर अपने माभूत की आमद को एक मौजजाना कैफियात के अंदर लबरेज किया सरकार दौालम अच्छी पेदाइश से पहले रात की कैफियत ये थी कि गर में कुछ चराग ना थे और उसके इलावा चूंके दाएबें जितनी भी खवातीन थी जो दाइयां कहलाती है वो अमूमन उन गरों का रुख करती थी जहां माल ज्यादा हो चूंके सरकार दो आलम स्ले ल सूं के वाल्दे मोतरम डुनिया में मीवजून वियुद न थे तो यतीम समझ के इधन कहा इधर खवातीन यू आना जाना न था यही बजा धाले उलम सिरकार दो आलम स्रगर के अंदर इहृत्माम अल्र, भी वी ज। यस फ़े खवातीन इस और हज़रत बीबी मर्यम उस रात तश्रीफ लाती है और हज़रत आमना रजी लटाला अन्हा को तसली देती है और फिर गर के अंदर एक खास नूर की कैफियत पैदा हो जाती है और सरकारिद आलम सेलों सेलों का वजूद जब जिसमे पाक से बाहर आते है तो आपने आने के फोरण बाद एक तो ये था कि पूरे गर के अंदर चारों तरफ नूर बिखर गया वो गर जिसके अंदर कैफियत खास थी वो कैफियत क्या थी कि गर में कुछ भी नहीं है हजरत आमिना फरमाती है कि मैंने हुदूर की विलादत के बाद इसकदर नूर अपने गर के अंदर मौजूद पाया कि गर के अंदर बैठे बैठे मैंने शाम के महलाद उनके कंग्रे देखे बगाइदा तोर पर उसी जगा पर सारी कायनात गोया उनके सामने रोशन कर दी गई और इसकदर नूर के लगता यूता के आसमान के सारे सितारे हमारे गार का त 받아फ कर रहे हैं और क्यों ना करें कि हुह सिराज मौनीर है ये वो नूरे हकीकी हैं जिनकी वज़ा से काइनात में नूर तक्सीम किया गया जिनके बजूज से अल्ला पाक ने काइनात के अंदर सारी नूरानियत को पैदा किया कुरान करीम ने इनको सिराज मुनीर कहा और सरकार दौालम जब तश्रीफ लाए तो लाते ही आपने करवट ली और पिर अल्ला की बारगाह में सजदा किया हजरत आमना फरमाती हैं कि मैंने बकाइदा तोर पर अलफास सुने अलफास क्या थे रभी हब ली अमती अलफाज ये थे कि मौला मेरी अमत गोया आते ही काइनात के अंदर पहला ईलान ये था कि मौला मेरी अमत के उपर करम फरमाना मेरी अमत के गुनागारों की मख़रत और बक्षिश फरमाना और फिर उसके बाद सरकार दौालम अपके पास मौजूद ना थे और एक आवाज आई कि काईनात में जहां जहां इनका नाम जहां जहां इनका कानून जाएगा उस सारी काईनात का इनको विजड करवाया जा रहा है اور پھر کچھ ہی لمحوں کے بعد محمد مصطفیٰ ﷺ میرے قریب تھے اور کہنے لگی اللہ کی عزت کی قسم کہ ان کے وجود پاک سے وہ خوشبوئیں آئیں کائنات میں اس سے پہلے کبھی نہ آئیں اور کہنے لگیں کہ اللہ کی عزت کی قسم کہ میں نے ایک لمحے کے لیے بھی جو خواتین عموماً پریشان ہوا کرتی ہیں پیدائش سے پہلے پہلے تو کہا کہ اللہ کی عزت کی قسم جب تک مصطفیٰ میرے وجود کا حصہ تھے पाक ने मुझे परिशानी अता नहीं फरमाई और यू काइनात के अंदर हुजूर का काइनात के अंदर आना इतना खुबसूरत मौज़ा था कि मैंने वो रोशनिया देखी वो खुश्बूएं सुंगी और फिर उसके बाद सरकार दौालम से बजू से मुझे इस कदर मुहब लेता हजरत जो आमिना रजिल्ला ताला नहां आप फरमाती हैं कि मैंने जिसको भी उस बच्चे की जियारत करवाई जो भी आता और आने के बाद अमूमन पुछ दे कि कि इस कदर पाक साफ सुथरा बच्चा क्या आपने इसको नहला दी है क्या आपने इनको जो कपड़े ह खुश्बू लगा दी है तो मैंने उन से कहा कि एसा कोई मामला नहीं अल्ला पाक ने ऐसा करम किया कि खुश्बू भी इनके वजूद से और एक खास नूर की कैफियत थी और उसकी नूर की कैफियत के अंदर मेरे गर के अंदर मुझे किसी चराक की जरूरत न रही और इसक खुश्बू दूनिया के अंदर तश्रीफ लाए तो वो बुझ गया और फिर उसके बाद जितने बुद थे वो सारे के सारे ओंदे मुझे जमीन के उपर गिर पड़े हुश्बू का आना था कि काइनात के अंदर ये वाज़े तोर पर कुछ निशानिया हुई जिनको बाहर निकले और का कि यहां कोई बच्चा पैदा हुआ है मेरी किताब के मताबक यही गर बनता है और यही लम्हे हैं उसके आने के तो जरा मुझे उसकी जियारत करवा दें तो आप गे जाके बेटे को उठाके लेकर आए अपने पोते को उस यहूदी ने देखा और देख यही नसल से मुझे मुझे मुहम्मद अता फर्मा तो पाओं क्यों देखा अल्ला रब लिजद ने उन्ही पाओं को वहां पर वकाइदा तोर पर रखा हुआ था सबूत के तोर पर कौन सा सबूत के देखना कि मेरे इबराहीम की दौा कैसे कबूल होती है लोग नसलों को प अरपा करते थे दौाएं क्या करते थे मुझे अता फर्मा वो बनी इसमाईल की तरफ चला गया वो बनी अबराहीम की तरफ चला गया हमारे पास कुछ भी नहीं रहा तो नभी अकरम स.लेलों के बकाइदा तोर पर जो खास ये मौजजात हैं इनको मेलात के आयाम के अंदर मन लोग बयान करते हैं और बयान करने का मतलब और मकसद ये होता है कि काइनात में इतनी खुबसूरत पेदाश किसी और की नहीं ना माँ को ना हज़रत फातिमा अज़रत आमिना रजियला ताला ना फरमाती हैं कि कभी किसी मरहले के उपर भी मुझे जैसे खवातीन बातें करती थीं कि उन्हें परिशानी होती है उन्हें तकलीफ होती है उन्हें दुख होता है अल्ला की इज़त की किसम वजूद मुस्तफा के सदके अगर दुख थे तो वो खतम हो गए मेरे गर के अंदर कभी किसी शेय की कमी नहीं आई और हज़रत आमिना फरमाती हैं कि जो हरकात और सकनाथ करते तो लोग यह कहते थे कि इसकदर पाकीजा तरुपएट कों कर रहा है तो हज़रत आमिना क्या कहती हैं फरमाती हैं कि मैंने कहा कि इसके अंदर मेरा कोई अमल दخल नहीं यह तर्बियत याफता है किसी ने इसे शिका के दुनिया के अंदर बेजा ह तो मेरी अभी तो तर्भीय शुरू ही नहीं हुई वगर चलने में, फिरने में, उठने में, बैठने में ये आम बच्चों से बिल्कुल जुदा थे, मुनफरत थे किसी मरहले के ओपर भी मेरी तर्भीयत का अमल नहीं का के हाँ कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि हम भी इस नन्ने मासुम बच्चे से सीखते हैं तो अल्लह रब लिज़ती ने इतना खुबसूरत बजूद अता फरमाया काइनात के अंदर हुजूर के आने से एक खास रोशनी नूर और एक खास पेगाम कि अब तोहीद का पेगाम चलेगा अब शिर का खातिमा होगा जल्म का खातिमा होगा और अंदेरा जो अरसा दरास से चाया हुआ था वो च्छट जाएगा और आने वाले जमाने के अंदर किस की हकूमत होगी मुहम्ब आ मुस्तफा असलालाहु रिए रसूललाहु बहुत खुच्छत अंदास में आपने बیان किया पर्फेसर साहिबा आज मुबारिक दिन है हम सब के लिए एईद का दिन है क्या कहना जाएंगे आप बिस्मिल्लाहि रह्मान रहीम असलातु असलाम वाले यासी या रसूललाह सबसे पहले तो आलम इसलाम को आज का ये पुरनूर और पुरमसर्ट मौका बहुत मुबारिक हो इदे मिलाद मुस्तफा सलल्लाहु रहिए रहीम की मुबारिक बाद या माहौल और क्या मुजजात वो वजूद में आए लिस्धु रहिष्ट का वजूद ही आकल असली के तुस्य से है वजह काईप रहें नूर मुस्तफा तो बहुत पहले जब कुछ ना था तब मुस्तफा थे जब हम न थे तुम न थे कुछ भी न था तो हजुरु लएस्थ तो असलाम का नूर तादम लएसलाम फर्माते हैं कि मैं जब मेरी तखलीक हुई मेरी अलापाक ने मेरा जस्दिक डस्बानाया तो जो सबसे पहले मैंने जन्नत में जिस नाम को देखा वो इसम मुहम्मद असलाम था तो आपकी पैदाश से जो ये जाहरी पैदाश है और जो बातनी पैदाश है वो इस आलमे पानी से और आलमे बाला में और अर्श में और फर्श में सबसे पहले जो अल्लापाक ने पनी मखलुकात में से जिस बंदे को सबसे पहले तखलीक किया कि मैं अपने इस जमीन पर खलीफा बनाने जा रहा हूँ इनसान से कहा ना कि इनसान बशर जिसको मैं इतना बड़ा एजाज देने जा रहा हूँ दर हकीकत वो आका अलही साथ असलाम के आमद के तोस्ल से है कि मैंने अपने महबूब को बनाया है उनके रुखे मुताहिरा को मैंने सजाया है समारा है अब मैं चाहता हूँ कि उनकी आमद से पहले कुछ ऐसी माहोल बन जाए काइनात के अंदर कुछ ऐसी चीजें वजूद में आ जाएं कि जब वो आएं तो फिक काइनात को पता चले कि मेरे मुस्तफा तश्रीफ ला रहे हैं वो मुहम्मद अर्बी तश्रीफ ला रहे हैं और आका लएस सटुस्सेलाम की आमच से पहले जो माहूल था अंधेरे का जहालत का गुफर का शिर्क का ऐसा यहीं कि बिल्कुल ऐसे था कि जैसे इनसानीत खतम है उसके अंदर इनसान नहीं बस्ते जानवरों की एक माश्रा है जानवरों की बस्ती है जुम का बहुत दोर दो रहा है, क्रॉप्शन कहलें आप उसके अंदर जल्म है, बदमनी है, बेहाली है, किसी रिष्टे का कोई तकद्स नहीं है, खत्म है, उस अंधेरे को जो काफूर करने के लिए नूर मुस्तिफा को उतारा गया, और जब आपकी तश्रीफ आवरी हुई तो आप जैसे फर्मा र लोगी तो बहुत सारी आपदीश के अंदर ये मौशूर है, बहुत सारी रवायात हैं, कि अपकी आपकी जिब्राईल एमीन से हुकम दिया, कि जिब्राईल एमीन जमी पर उतर जा, मेरे मुस्तिफा की आमद है, किसी आम की नहीं है, खबर ओनी चाहिए काइनात में, कि मेर मुहम्मद मूστफपा की आमद है जमी पर उतर जाओ और ज्ज्टे लेकर जाओ मैं आज उन लोगों को ज्ज्ज्ज्डे लगा रहे हैं ज्ज्ज्डिया लगा रहे हैं उन्हें ये बताना चाती है ये लडिया के हुकम की तामील कर रहे हैं वो इस वक्त सिर्फ जंडे लगा कर खुशियां तो मना रही हैं मगर उन खुशियों को इबादत बना कर समझ लें कि अल्ला का हुकम सबसे पहले जिबराईल अमीन के लिए था कि जंडे लेके उतरो एक मश्रिक में लगा दो एक मगरिब में गार दो एक काबे की च्ट पर लगा दो ताकि सब को खबर हो जाए कि आज कोई अनुक्खा आया है आज कोई ऐसा आया है कि जिस से ल्लह पाक महबत करते हैं और उसकी महबत उन कियामत को चर्चे करना चाहता है और वो जो नूर पहला आज जो लोग हम लाइटिंक करते हैं कहते हैं लाइटिंक का कहां से आपको आया है कि लाइटें लगाएं किमकुमे लगाएं, बजार सजाएं, गलिया सजाएं मखले सजादें, उरी ऐसे एक रोनक लग लग जाती है ये रोनक हज़र जिब्राइल अमीन के जरीए से लगाई गई और अल्लाह पाक ने ऐसे नूर की चादर बिचा दी कि अज़र बीबी आमिना सलामुल्ला अलेहाग फर्माती कि मैं अपने बिस्तर पर अपने हुजरे में बैट कर शाम के महलात देख रही थी इतनी रोशनी फरमा दी इतनी लाइटिंग वो अल्लाह के नूर की लाइटिंग थी वो अल्लाह का नूर चमकता था कि जिससे आप बैटकर शाम के महलात देख रही हैं कि उसका मतलब ये कि पूरी काइनात को रोशन कर दिया गया और पूरी काइनात को सजा दिया गया आज हम जो सजाते हैं, आज जो आप बैठी हैं, आप मशला चूड़ियां भी पहन चाहिए हैं, खूबसूरत भी लग रही है हम जो अपने दिलों को सजाते हैं, अच्छे लिबास पहनते हैं, गली महले सजाते हैं, घरों को सजाते हैं, जियाफत करते हैं, खाने किलाते हैं, वो सारे अमल, अमले तोहीद है, वो अल्ला के एकाम की तामील है, अल्ला पाक ने जैसे जैसे हुकम दिया, बस उसकी प्रभूब कियामती खुशी मना रहे होते तो अल्लापक कितनी मुहबबत से देख रहा होता है कि ये वो मेरे बंदे हैं कि जब मैंने जिब्राईले अमीन को हुकम दिया था उस हुकम की आज भी तामील हो रही है और आज भी खुशिया मनाई जा रही है। वें काति हैं, पुशे आज बन से दितने जा रही हैं? और निस्बत हुश्क की पढदाए ये खुशी है। उर खुशी के अंदर आपने रबका शुकर अदा करना है। और ये ल BBC का पसंदीदा अमल है کہ اللہ رب العزت کو अच्छा लगता है کہ بंदा, میरे معاملات کے अंदर मुझे याद रखता है मेरी अबादत اور मेरे जो है, ذکर असकार करता है सबब सिर्फ और सिर्फ ये है कि अल्ला ने करम फर्माया तो हुजूर पीर के दिन बकाईदा तोब पर खुद रोजा रखा करते थे अगर कोई बंदा पीर के दिन रोजा रखता है ये नफली रोजा है और इस नफली रोजे को चुब के मनसूब किया जाता है हुजूर की विलादत के साथ जाहर है इसके अंदर नूर उनला नूर है कुरान करीम ने बकाइदा तोर पर हुकम दिया है फल्यफरहू खुशिया मनाओ तो रोजे दार भी जब रोजे अफ्तार करने की कैफियत में बैठा होता है तो उसकी खुशी की एक इंतहा होती है और कोई बंदा पीर के दिन रोजा रखने वाले से पूछे के बता के इस दि किया करते थे और फिर बकाइदा तोर पर जो एक खास कैफियत पैदा हो जाती है क्योंकि असल शेही निस्बते हैं और अल्ला पाक ने हुकम दिया है और ये हुकम इसी लिए दिया है कि इस उम्मत के अंदर ये चीज़ें पैदा हो और दूसरा रोजा बड़ी खुशूरत चीज़ है इस से जो बूक है ये इनसानों के अंदर गुर्बत का इसास बाईचारे का इसास गरीबों की मदद का जजबा पैदा करता है ये जो हम खाना पीना चोड़ते हैं और कुछ लम्हों के लिए फाका कश होते हैं फाका कश होने के बाद हलका सा इसास प्हाल जाना अपने दाएं बाएं कोई गरीब लोग हैं कुछ लोग ऐसे हैं जो एक एक रोटी के लिए तरपते हैं तरसते हैं तो हम जो जिनके पेट के अंदर हमा वकद खाना पीना रहता है कुछ लम्हों के लिए फाके का इसास लेकर आएं और हुजूर काइनात के अंदर सबसे वादते मुबार्का है तो ये भी एक तरीका है खुशी को सेलिबरेट करने का खुशी को मनाने का और ये हुजूर की सुनल से मकायदा तोर पर साबिश चुदा है सुभानिला एक खुबसूरत गुफ्त गुजारी है तो मैं चाहूंगी इसको मजीद खुबसूरत बनाया जाए हमाई साथ मैविश मौजूद है बारिका रिसालत में नात का हदिया पेश किया जाए चमना राई है हर तरफ फूल खिले है बहारा राई है किस की आमद है इत्र अफशा जो मदीने से हवाई है इत्र अफशा जो मदीने से हवाई है जुल्फ माबूब यकीन कहीं लहराई है किस की आमद है दिल जो मुस्तर है मदीने की जारत के लिए दिल जो मुस्तर है मदीने की जारत के लिए आँख दीदारे मुहम्मद की तमना आई है आँख दीदारे मुहम्मद की तमना आई है किस की आमद है ये कैसी चमना राई है हर तरफ पूल किले है बहाराई है किस की आमद है खुबसूरत आवाज है आपकी पुबसुरत आई है विए परफेसर साहिबा हजरत मुहम्मस अलाओं अल्याओं विल्याओं तुमाँ इंसानों के लिए जहानों के लिए रहमत बना के बेजे गए खास तोर पे खवातीन के लिए थोड़ा इस बारे में भी हमें बताईएगा बिस्मिल्याओं बेश्क ऐसा ही है कुराने पाक में लाओं पाक में शाथ माँ अरसलना का इल्ला रहमत बना कर बेज़ा इस जहानों में जितनी मखलुकात हैं उन सब के लिए आप रहमत हैं मर्द हैं औरत हैं जानवर हैं इंसान हैं जिन और बश्र जितनी अल्ला पाक ने मखलुकात जिन से हम वाकिफ और जिन से हम वाकिफ नहीं हैं उन सारी मखलुकात के लिए अल्ला पाक ने अपने महबूब को रहमत बना कर भीज़ा और उनकी रहमत का सदका ही है कि सारे जल् उस साल किसी को बेटी नहीं दी बेटा दिया इसका मतलब ये हर्गिज नहीं कि शायद कोई बेटी कोई पिसा हुआ तबका है या कोई ऐसा लोग है कोई कि जिस से कोई समझ आती है कि शायद खवातीन नहीं है कोई ऐसा मजबूर तबका है کہ جو اللہ تعالیٰ نے بیٹے دے کر یہ ثابت کہ نہیں اللہ فاق نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتِ اقدس کو اتنا رحمت بنایا کہ میرے محبوب کی آمد کے ساتھ کوئی بیٹی آئے اور وہ زندہ درگور ہو جائے یہ میرے محبوب کی رحمت کو گوارا اسی لئے آقا علیہ السلام کی آمد کے ساتھ ہی بیٹے تقسیم کر دیئے گے نعمت دے دی اور رحمت کو چھپا لیا کہ کہیں جب تک اس رحمت کی قدر سے آشنائی نہ ہو اس وقت تک آپ نے یہ نہیں دیا اور آقا علیہ السلام کی آمد کے ساتھ ہی جب آپ کی بیستیں مبارکہ ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ خواتین کو وہ رتبہ وہ مقام عطا کر دیا کہ پھر آج تک امتِ مصطفیٰ کی اور انسانیت کے اندر ہر عورت کا سر اس احسان کے تلے جھک گیا ہے جس کے لئے اللہ پاک نمائے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اس باعثہ فیہم رسولہ کہ اللہ پاک نے مومنین پہ احسان کر دیا آقا علیہ السلام کو فضل اور رحمت بنا کر بھیج دیا اور خواتین کے لئے تو اتنا بڑا یہ احسان ہے کہ وہ خاتون جو باعث سے زلت سمجھی جاتی تھی جو بدنامی کا ٹکہ سمجھی جاتی تھی جسے پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا تھا جسے کوئی حیثیت حاصل نہیں تھی جس کی کوئی اہمیت نہ تھی جس کا کوئی رشتہ نہ تھا کوئی تقدس نہ تھا کسی رشتے کا نہ وہ ماں کے حیثیت سے موتبر جانی جاتی تھی نہ بہن کی حیثیت سے نہ بیٹی کی حیثیت سے نہ ماں کی حیثیت سے وہ کسی بھی رشتے میں موتبر نہیں جانی جاتی تھی موتبر تو دور کی بات ہے اسے کسی معاشرے میں کسی جگہ پر سکینڈ ہی نہیں کیا جاتا تھا وہ ایک بازار کی ایک زینت بنا دی گئی تھی जिसे खरीदा और बेचा जाता था जिसे तकसीम किया जाता था जिसके हाँ बेटी हो जाती वो सर जुका कर चलता उस वो शरम सार हो जाता कि मेरे हाँ बेटी हो गई है गड़े खोगते और उसके अंदर उसको कर दिया जाता एक जगा मैं प्रोग्राम कर रही थी तो मुझसे किसी ने सवाल किया कि आका लएस सबसे ज्यादा कबर होई आप यकीन करें हला कि आज खुशी का मौका है मैं चाहती हूं कि इस खुशी के मौके पर खवातिन अपने उस इहसान को माने और उस इहसान के लिए लिए अदा करें शुक्राने के नफल पढ़ें कि देखें कि एक सहाबी आका लएस सबस्दों की बारगाह में हाजिर हुए कहना कि या रसूलला मैं बेशक कल्मा पढ़कर मुसल्मान हो गया हूं मैंने कल्मा पढ़ लिया लेकिन मेरे अंदर एक ऐसा जल्म मैं कर चुका हूं मुझसे एक ऐसा गुना हो चुका है कि जो मुझे रात को सोने नहीं देता जो मेरे अंदर बेचैनी रखता है तो मैं वो आप से अर्ज करना चाहता हूं अगा यस यस्तव अस् WOW ने फर्माया कि बोलें उससे ने किया क्छग या रसूल अल्ला मेरे हां बेटी की पेडाईश हुई जब जमाना जहलियत था तो मेरे हां बेटी की पेडाईश हुई वह बेटी मुझे बहुत प्यारी लगी मैंने सोचा कि इसको मैं जिन्दा दफन अभी नहीं करता लेकिन जो मेरे कबीले के लोग थे वो मुझे ताने देते थे कि तुमने अभी तक बेटी को जिन्दा रखा हुआ है तुमने इस रवायत के मताबिक अभी तक इसको जिन्दा दरगोर नहीं किया تو کہتے ہیں میرا दिल निमाना मैंने थोड़ा सा मुतावकुफ लिया फिर वकुफ किया फिर वकुफ किया यहां तक कि वो बेटी चलने फिरने के काबिल हो गई और थोड़ा को बोलने लगी तो मुझे मेरे तानों ने मुझे जीने ना दिया उस रवाज ने उस रसम ने तो मैंने एक दिन सोचा कि मैं आज इसको जिन्दा दफन कर देता हूँ उसको लिया उसको बनाया सवारा उसकी मां से त्यार कवाया उसकी उंगली पकड़ी उस उंगली उसने मेरी जब पकड़ी और मुझे वो कहती बाबा आप कहां जा रहे हैं अपनी तोतली जबान में मुझे से बात करती तो मैं उसे कहता है आज की मैं किसी काम से जा रहा हूँ तो मैं साथ लेके जा रहा है कि जब मैंने गड़ा कोड़ा तो वो बेटी मेरे साथ गड़ा कोड़ती थी मैं जमीन से मटी निकालता वो मेरे साथ मटी निकालती वो सहाबी ये वाकिया बियान कर रहे थे और आका रह्मत इदोजहां चल्लिल्लावसलम की आँख मुबारिक से आंसू रपक पनी अब उनके वो गड़ा खोता है वो में साथ कोती मैंने यहां तक कि उसको गड़े के अंदर खड़ा कर दिया मैं उस पर मटी डालता था तो वो अपने नने नने हातों से ना मटी अपने उस गड़े के अंदर डालती है यहां तक कि उसने का कि बाबा मैं आपके साथ जाना चाहती है मैं आपके साथ जाना चाहती है लेकि मैं उस जहालत के उसमें रुबा हुआ था वो मती ढलता गया यहां तक के लेकिन उसने मीरी उंगली नहीं छोड़ी मेरी उंगली उसके हाथ में थी और जब मैंने उसने मती डाल दी उसके आवाज दब गई और वो अफन हो गया तब मैंने माँ मुश्किल अपनी उंगले चुड़ाई और जब वो सहाबी ये वाक्या बियान कर रहे थे और आका अलेस्ट असलाम की डाड़ी मुबारिक आंसों से तर हो गई ये उस ओरत की हैसियत थी और उसी बेटी के लिए आका अलेस्टénom स्थलाम क्षड़े होकर अस अकबाल भी करते हे उस उस बेटी के लिए चादर भी भिछाते हैं उसी बेटी को कहते है फातिमा बदा तुम मिन्नी फातिमा मेरे जिगर का टुकरा है आपने ये फर्माकर उम्मत के हर बाप के लिए अपनी इस बेटी को मुतबर कर दिया उस रिष्टे को मुख्जम कर दिया उस रिष्टे को वकार अता कर दिया उस रिष्टे को कि हर बंदा हर उम्मत का हर बाप ये कह सके मेरे बेटी मेरा फखर है, मेरा मान है, मेरे अजधत है अपनी इस बेटी की तर्बियत पर जन्नत में अपना साथी इसको बना दिया अकार लफस्व स्वाले, पिर अकार लफसे तुने प़ोह आपकी दूद श्रीक बेहन आती है तो वो उस बेहन के रिष्टे को इज़त देने के लिए, रुत्बा देने के लिए, मकाम देने के लिए, हैसियत देने के लिए कि जिसको जाइदाद में से हिस्सा देना तो दूर की बात है, बहई उस बेहन को देखना पसंद नहीं करते थे उस रिष्टे को इज़त और इहतराम देने के लिए आपने अपनी उस काली कम्डी मुबारिक को उतारा जिसकी कस्मे रब खुआता है कि या अज्यूल मुदस्र कहके या अज्यूल मुजमिल कहके जिस चादर की रब कुरान में किसमे खा रहा है उस चादर को आपने उसके पाउं के नीचे बिचा दिया कदमों के नीचे बिचा कर ये नभी करीम ने मैसिज दिया उम्मत के हर उस भाई को कि जिसकी बहन मौझूद है कि ये तुम्हारी बहन तुम्हारे सर का ताज है यह बेहन तम्हारे इज्जत है, यह तम्हारा फक्र है, तम्हारा मान है फिर आका अगे लियाय से आख моंत में अप्रेस थातर को अपने शोहर का निस्व एमान और दिया उसके inhabited दै उसको जाइदाद में हिस्जा दिया, उसको इज्जद दी वकार दिया आका लाजस्ट असलाम ने अपनी तुमाम अजवाज मताहरात के साथ जो रवेया जो सुलूक जो महबत जो प्यार किया वो सारे उम्मत के जितने भी इस वकट शोहर हैं वो अपनी बीवियों को वो मकाम और मरतबा देने के पाबंद हैं कि जो आका लैसातों स्लाम का उस्वा मुबारिक उसके मताबिक है फिर आखरी जो रिष्टा है जिसको मैंने जान बूच के आखर में जिसका जिकर किया कि औरत एक कितने आला धर्जे पे फाइज हो सकती है कि हम सारी अबादात कर रहें आज भी हमारी अबादत है आज भी खुशी है सिर्फ ये कि अल्लाँ पाक हमसे राजी होजए हम उसके महبूब का जशन मनाते है अल्ला राजी होजए हम नमाज पढ़ते हैं अल्लाँ की रजा के लिए हम अबादत करते हैं अब यह वाफ़ रोजे का पूँच रही थी तो रोजे का भी यही कि अल्ला हम से राजी हो जाए हमारे इस अमल से राजी हो जाए और बदले में क्या दे जन्नत ये काम करोगे तो जन्नत मिलेगी रोजा रखो जन्नत मिलेगी अल्ला का खोफ करोगे तो ल्ला तुम्हें दो जन्नत या अता कर देगा यानि के हर अमल के बाद आपको जो रिवार्ड मिलता है वो जन्नत है तो अल्लापाक ने एक रिष्टे को इतना मुतबर कर दिया इतना मुकदस कर दिया, इतना मुतरम कर दिया कि अल्ला पाक ने उस रिष्टे का नाम मा रखकर उसके पैरों के नीचे वो जन्नत रखती और कहा कि जिस जन्नत के लिए तुम पूरी एफट करते हो ना वो तो तुम्हारे मा के कदमों के नीचे और वो मा जिसको जायदात की तरह तक्सीम कर दिया जाता था वो जो बाप से वरास्त में बेटों में तक्सीम हो जाती थी जिसे कोई हैसियत नी थी आज उसके लिए उस मा को जन्नत का जरिया बना दिया ये वज़े हैं हजूर लएस्वास्त असलाम के कदमेने मुबारिक का सदका है आपकी आमद का सदका है कि आज हमारे पास इतने खुबसूरत रिश्टे मौजूद है और आज हमारे मर्दों को खवातीन के लिए अर रिजाल कवाम कहकर उनको गाड का प्रोटोकोल दिया गय है हम तो नहीं इसलाम ने अर रिजाल कवामून कहकर मर्द को गाड बनाया और वो जैसे होते हैं कि पूरे प्रोटोकोल के साथ एक खातून बिजनस कर रही है सिएदा ख़दीजातु कुबरा को देखे खातून टीचर है सिएदा आईशा सिदीका को देखे खातून नर्स ह है डुक्टर है सिएदा फात्यमतु जाहरा को देखे जख्मी है घै महरम है लेकि पानी पिला रही है जख्मों को साफ कर रही है जंगों में देखे आप कोई वोजी मस्स सफिया को देखे जर्रा का रूप दारे में खड़ी है हल्द सिएदा इच עज़िजा सदीका को पुरा कड़ा वक्त आया तो इसलाम के लिए जंडा सर बुलंद करके इंकलाबी रोल प्ले किया सीधा जैनब सलाम अल्या ने और ये चादर और चार दिवारी का तहफुज ये गार्ड का प्रोटोकॉल ये सब का सब हजूर असलाम की आमद के साथ उनके सदके में उनके वसी जानता है हमें भी कोई जानता है मा के नाम से बेहन के नाम से बेटी के नाम से बीवी के नाम से बहुत अच्छे अंदाज में आपने बियान किया और बताया कि किस तरह से इसलाम ने खातून को खवातीन को इजज़त दी हज़रत मुहमद ने फरमाया जो शक्स जननत में मे आफसनकुम एमान वाफसनकुम अखलाका तुम मेंसे बेहतर बंदे वो हैं जो के लोगों के साथ अपने मामलात को अपने रव्यों को बेहतर बनाते हैं और इसी तरह नबी अकरम स्थाना अब फरमाया कि खैलुकुम खैलुकुम लिए आहली तुम में बेहतर वो लोग हैं जो के अपनी अजवाच के साथ बेहतर हैं अपनी बीवियों के साथ बेहतर हैं और मैं तुम सबसे बढ़कर अपनी अजवाच के साथ बेहतर हूँ नभी अकरम सेलों सल्म हमारे लिए सबसे बेहतरीन नमूने अमल है कुरान करीम ने कहा कि हमने यकीना आपकी सीरत को काइनात के लिए आइडियल बनाया है इनसानों के लिए नभी अकरम ﷺ खुद अमली तोर पर अपनी अजवाज के साथ जो गफ्तगू करते हैं जो आमाल करते हैं जो बातें करते हैं जो रवईया है वो बड़ा खुबसूरत है हजरत अमर रजियल ताला अन्हों हुदूर के गर तश्रीफ लाए और बाहर खड़े होकर उंची ओवास से आपने या रसूल अल्ला असल्म ये लफ्स बोला सरकार दौालम ﷺ अंदर से बाहर तश्रीफ लाए और आपके चेहरे के ओपर मुस्कुराहट थी हजरत अमर सवाल करते हैं लगे नबी अंदर से जो अवाजें उंची उंची आ रही थी क्या वो अजवाजे मुताहराद गुफ्तगू आपके साथ कर रही थी का के बिल्कुल अमर या रसूल आपके साथ इस तरह बोलती है तो का के हाँ वो अपने कुछ मामला थे मेरे साथ डिसकस कर रही थी और जो मामला अमूमन अजवाज करती है वो ये के बहुत ज़्यादा महिंगाई हो चुकी है माल हमारे पास काम है माल बढ़ाओ दूसरा वो मेरे साथ जगड़ा कर रही थी मगर एए अमर तेरी अवाज सुनी और सारी की सारी अपने अपने हुजरों के अंदर चली गए और एक हदीश के अंदर आता है कि वो सारी की सारी तेजी से बाग गए तेरी अवाज सुनका हضرت عمر को अच्छा नहीं रगा कहा कि अल्ला के नभी मेरी वजा से वो डरती है और आपके साथ इतनी उच्छी वासे गुफटगू करती है तो हضرت عمر ने एक फिकर आउच्छी वासे बोला और कहा कि ए अपने नफस की दुश्मनों तुम मुझसे डरती हो रसूल अल्ला से नहीं डरती अंदर से जवाब क्या आता है अंदर से जवाब या आया कि हाँ एए अमर तुम जलाली हो गुसे वाले हो वो रसूल रहमत है सुछान अल्ला हजरत عمر रजियल्ला ताला नहों की जो बेटी थी हजरत हफसा रजियल्ला नहां जो हुजूर की जवजा मुहतर्मा है वो भी बकाईदा तोर पर फरमाती है कि हम रसूल अल्ला से नहीं के सामने बकाईदा तोर पर अपने मतालबात पेश किया करती थी बजा ये है कि हुजूर ही नहीं हमें हक दिया था और इसी तरह सरकार दौाल नहीं से लिए भी बकाईदा तोर पर मर्दों से फरमाया करते थी किसी ने कहा अमूमन लोग मर्दान की किसे कहते थे वो कहते थे कोई बंदा अगर औरत को मार पीट के गर में आता न ये बहर निकलता गर से बहर निकलता तो लोग कहते थे वाकई ये मर्द है ये ताकतवर है हुजूर की मारगे में पूछा आगया अल्ला के नबी जो मर्द अपनी खवातीन को मारते और पीटते हैं वो लाइन है वो कमीना है वो गटिया है वो कमजोर है जो कमजोरों के ओपर अपनी ताकत को आजबाता है तो मदीने के अंदर मक्के के अंदर लोगों का रवया और नक्ष बदल गया लोग अमोमन ये लफस बोलते हैं नेचर कांट भी चेंज कि नेचर नहीं बदलती हुजूर ने नेचर को कें बी चेंज हुजूर ने बदल डाला वो मर्द जो अपने आपको मर्द समझता था मारने वाला समझ कर उसी मर्द को बता दिया मारने वाला नहीं होता सबर करने वाला बरदाश करने वाला होता है अगर आपकी बीवी अगर आपके मद्दे मुकाबल खड़ी हो जाती है बोलती है कुछ बहस मुबाइसा करती है तो वो किस से करें वो आपकी बीवी है आपकी जोजा है वो आपके सामने मतालबा पेश करती है ये उसका हक है और किस ने दिया इसलाम ने, हुजूर ने अपने करेक्टर से दिया हुजूर के मद्द मुकाबल जब कुरान करीम की सुरह हजरात की आयत उत्री हुजूर की आवाज से अपनी आवाजों को बलन ना करो ला तरफावा स्वात हुआतु को सुटन नबी नहीं लम्हों के अंदर हजरत अबुबकर सिद्धी की आवास मुकमल तोर पर हुजूर के सामने खतम हो गई वो हुजूर से सरगोशी किया करते थे मगर इसके बावजूद अजवाज मुताहरात को हाक था वो बोलती थी और उनकी आवास अबर भी जाती थी हुजूर कभी भी उनको रोका नहीं करते थे और सरकार दौालम स्थम ने फरमाया कि तुम मेंसे बेहतर बंदा वो है जो अपनी अजवाज के साथ बेहतर है और अलहम दूल्लाह मैं तुम सबसे बढ़कर अपनी अजवाज से बेहतर हूँ सुछानलाह और अगर बात कीज़े सहाबा कराम हजरत मुहमद स्थम की आमद का जो दिन है बारार रभी वल अवल उनको कैसे मनाते थे जी जी देखें सहाबा कराम तो हर रोज इश्क मुस्तफा में लबरेज होते थे इश्क का एक दावा है और उस दावे की एक दलील है दावा क्या है कि मैं कहता हूँ मुझे अपनी मां से प्यार है मां के बेटे पढ़ लो मां के बेटे मारकिट से फलाद चीज लेकर आओ मां कोई आउर्डर करे हुखम दे और मैं खड़ा हो जाओ और माबाप को प्यार से महबबत से देखना हज मकबूल का सवाब है और मैं माँ की तरफ देखना शुलू कर दूँ और उसके कामों को ना करूँ उसके आर्डर्स के ओपर उबे ना करूँ तो ये जो दावा ए महबबत है असल में मुनाफकत है तो अल्ला माफ फर्माए एक चीज़ उम्मत मुस्लिमा में आ चुकी है सहाबा के अमल इतने अखलास से मुजयन होते थे कि सरकार दौा अलम सलम किसी एक को आर्डर करते सारे सहाबा बाग कर उस अमल के लिए काम करने की कोशिश किया करते थे सच हुजूर ने बोला सहाबा में सच नजर आता है अदल हुजूर ने बोला भी और किया भी सहाबा में नजर आता है सफाई निस्प एमान है सहाबा में नजर आती थी हुजूर रहम करने वाले थे सहाबा रहम करने वाले बन गए हुजूर बरदाश करने वाले थे हुजूर बिजनस करने वाले महनत और मुशक्त करने वाले थे सहाबा बिजनस करने वाले महनत और मुशक्त करने वाले बन गए हुजूर अबादत करने वाले थे सहाबा अबादत करने वाले बन गए मिलाद का मतलब क्या है? हुजूर ने आके अपने वजू से एक सीरत काइनात को तक्सीम की है कि लोगों इन आहमाल की तरफ आगे बढ़ो तो हमारी बदकिस्मत ही यह है जिस दोर के अंदर हम जिन्दा है यह दोर जवाल है हमारे अंदर मिलाद तो है सच नहीं मिलाद तो है सफाई नहीं मिलाद तो है डिसिप्लन नहीं मिलाद तो है मगर मिलावट भी है मिलाद तो है हमारे अंदर जो मामलाद है एक दूसरे से प्यार और महबबत के रिश्टों के अंदर वो नहीं है हम फितनों को परवान चड़ाते हैं नफरत को परवान चड़ाते हैं, एक दूसरे की इज़तों के ओपर बातें करते हैं, अगर किसी के ओपर कोई गिरा हुआ जुमला, अगर किसी का कोई परदा उठा हुआ नजर आ जाए, हम फोरान उसकी मुखालफ़ शुरू कर देते हैं, हम अपने गरेबान में नहीं देख होके, एमोशनल होके, मिलाद, युू नामनाए के हुजूर के खुक्मों को अगनोर कर दे, हम ने हुजूर के हुप्नाना भी है, इस काइनाद को दुन्या को जन्नत भी बनाना है, हम जिस जगा पे भी हों लोगों के लिए रहमत अपने करेक्टर से, किरदार से बढंगे, किसी को हम से कोई उलजन ना हो, तकलीफ ना हो, किसी को परेशानी ना हो, किसी को दुख ना हो, अगर हम एज़े ट्रेडर हैं, तिजारत कार रही हैं, हमारी तिजारत से गरीबों को बला भी हो जाए, हम अगर किसी जगा के उपर टीचर हैं, तो हम लोगों के उपर रहमत और श्रफकत से इल्म तक्सीम करें ताने ना दें हम अगर अमीर हैं तो खरीबों के साथ हमारा रवया बाइयों वाला बन जाएं मालिक है तो मुलाजिमों को भी इन्सान समझें हम जिस भी स्टेटस के अंदर हैं अपना रोल अच्छे तरीके से अगर पे करेंगे तो रसूलिया کرم صلی اللہ علیہ وسلم यقیناً अपने अमतियों से खुश होंगे अगर हम सिर्फ और सिर्फ हुजूर का नाम लेंगे अमल छोड़ देंगे तो ये मुनाफकत है तो अमल बहुत जरूरी है हमारे साथ मौजूद है हाफिस मुहम्मद सब्दर कादरी तो मैं चाहूंगी महरकाई रिसालत में नात का हदिया पेश करें गजर हमाओं के गुन गुनाए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए गजर हमाओं के गुन गुनाए हुजूर आए महक फजा की यही बताए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए अताए रब जहान देखो नभी की आमद की शान देखो अताए रब जहान देखो नभी की आमद की शान देखो के हवाओं ने भी दिये जलाए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए नसीब उम्मत का यू जगाया कसी में ने मत उने बनाया कि ये खुदा ने करम के साए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए और गुलाम क्यों ना खुशी मनाए गुलाम क्यों ना खुशी मनाए गरों में क्यों ना दिये जलाए गुलाम क्यों ना गरों में क्यों ना दिये जलाए क्योंके हमें खुदा ले ये दिन दिखाए हुजूर आए और खुदा के गर से हुवे रमाना मदीन पहुचे शहे जमाना खुदा के गर से हुवे रमाना मदीन पहुचे शहे जमाना तो पच्चियों ने ये गीत गाए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए महक फजा की यही बताए हुजूर आए हुजूर आए हुजूर आए वेल्कम बैक नाजरीन जिंदगी बीट गई कलम तूट गए तेरे उसाफ का एक बाब भी पूरा ना हो सका नाजरीन आज बारा रवियुल अवल मनाया जा रहा है आज एद का दिन है पर फैसल साब आप से पूछा चाहूंगी कुछ लोग चोरी की बिजली से चरागा करते है क्या उनको भी सवाब मिलता है आज के दिन चरागा करने का यह आपने बड़ा रेलिवन्ट क्वेस्टन किया है हम दोर जवाल में हैं जो न था खूब बतद्रीज वही खूब हुआ कि गुलामी में बदल जाता है कौमों का जमीर हम अपने रब को राजी करना चाहते है लोग हज और उम्रा करने के लिए जाते है जो माल और दोलत होता है वो कवजा, गुरूप जो लोगों के माल के ओपर कवजा करते है और सबसे पहले किसको राजी करने के लिए जाते है हज और उम्रा करने के लिए अपने रब को राजी करने जाते हैं और ये हमारे हाँ वतीरा बन चुका है लोग समगलिंग करते हैं रिश्वत का माल लेते हैं और फिर उसके बाद मिलादे मुस्तफा की वकाइदा तोर पर अपने सामने चादर लगाना चाहते हैं ताके उनके जितने भी एब हैं वो मिलादे मुस्तफा के तकद्दूस के जरीए वो छूप जाए तो ये सिलसला यही है कि हमारे हाँ हमें इतना भी शवर नहीं रहा कि हम करतो गुना रहे हैं मगर उसके साथ हम नेकी का तसवर जोड़ के बैट रुए है तो एक गंदी चीज है घलीज चीज है ल्लह रभ लिजट पाक है साफ है और पाकी और साफी साफ चीजों को वो पसंद करता है जो साफ सुत्री चीज़ी हैं वो कबूल करता है ल्लह रभ लिज़त ने हर शेय के अंदर बकायदा तोर पर कुरान करीम में कस्वِ हलाल एक बहुत खुबसूरत टॉपिक है वो ये है कि अल्ला पाक ने पहले अंबिया से कहा या आयूहर रुसूल कुलूमिन त्यीबात वावलू सालिहा पाक खाओ और अच्छे अमल करो फिर एमानवालों से कहा पाक खाओ और अच्छे अमल करो फिर इनसानों से कहा पाक खाओ और अच्छे अमल करो इसका मतलब क्या है कि खाना पाक होना चाहिए वो खाना अगर हराम होगा तो आप नेकी जो करोगे वो नेकी जाया जाएगी अगर आपके अंदर रिश्वत का माल है हराम का माल है लोगों की जायदादों के ओपर कवजा किया हुआ वो माल है और फिर उससे उमरा करते हो मिलाद मनाते हो चरागां करते हो तो वो अल्ला के दीन के साथ एक जुम है और इतना बत्तरीन जुम है हम दीन को भी बेयदबी के साथ पेश कर रहे हैं और उसको लोगों के सामने जिस तरीके के साथ हम पेश कर रहे हैं वो इसलाम का तरीका नहीं है इसलाम चोरी बकाइदा तोर पर इसको कंडेम करता है वसारिक वसारिका तु फक्ताओ ऐदियाहुमा जो चोर है उसके हाथ काट दो तो मिलादِ मुस्तफा मनाने वालों को सोचना चाहिए कि कुरान किदर लेके जा रहा है हम किदर जा रही है अगर हमने अपने रब को राजी कर रहा है तो कस्बे हला और अगर आप हलाल के रिज्क से मिलाद करते हो सादा सा मिलाद है वो आपकी लाइड्स को ज्यादा नहीं देखता वो आपके दिल को देखता है कि दिल के अंदर अल्ला उसके रसूल के साथ तालुक और महब्बत, रिष्टा और नाता क्या है और वो भूने हुए चने भी अगर आप सादा से रसूल अल्लाद के मिलाद के हवाले से लोगों के अंदर बांडने की पावर और ताकत रखते हैं इससे आगे मत बढ़ो, हराम की तरफ मत बढ़ो हलाल के साथ अमल करो तो यह हमारी सुसाइटी का वो अल्मिया है कि हम नेकी तो करना चाहते हैं मगर जिस गोडे पर सवार है वो चोरी का है, वो फराड का है जिस के उपर हम सवार होके नेकी की तरफ बढ़ना चाहते हैं वो सवारी ही नजायस है जो रिस्क है हमारे वजूद के अंदर वो नजायस है तो ऐसा हर्गिस नहीं करना चाहिए और तोबा करनी चाहिए मिलाद के लिए माल और दोलत इसकी इंपोर्टनस नहीं आपके दिल के अंदर महबबत होनी चाहिए बिल्कुल ऐसे है, आईशे सबाबा आप कुछ कहना चाहेंगी इस बारे में मैं इसी में इजाफा करूंगी कि आपके लिए सब्सक्राइब का आप मिलाद मना रहे हैं, खुशियों का अल्लापाक ने हुकम दिया है, आप सलिब्रेशन्स करें जो भी आपके पास है लेकिन एक चीज़ याद रुखें कि आका लैसा तो असलाम नहीं फर्माया है कि अगर फातिमा बिनते मुहम्मद भी जोरी करती तो मैं उनके भी हाथ काटने को हम देता, तो कोई भी चीज़ आप जिसके लिए नेकी का कोई भी अमल करने चाह रहे हैं, तो उसके लिए एक बन्यादी तोर पर एक उसूल है जो करा रहे हकी में रिशाद माया लापाक ने, कि मुहम्मद रर्सूल्लाह वल्लजीन माहु अशिद्दाव ललकुफारि रुह माहु बैनहुं तराहुं रुका अंसुजदैं यब्तगून फद्लम मिन ल्लाह कि मुहम्मद लल्लाह के रसूल है उनकी तो शान नराली है ना उनकी तो आप आंखों की बात करेंगे तो माजागल बसर की बात होगी अगर आप उनके जुल्फों की बात करेंगे तो वल लैली इजा सजा कुरान कह रहा होगा उनकी चादर की बात करेंगे तो या यूर मुदसिर या यूर मजमिल की बात हो रही होगी उनके लबों की बात होगी उनके लफजों की बात होगी तो मा यंतिकुवनिलहवा इन हुआ इल्ला वहयुयुहा की बात होगी उनकी पेदाइश की बात होगी तो रब ला उक्सिम भीहाजल बलत कह रहा है उनकी हर अदा पर कभी ताहा कहा जाता है कभी यासीन कहा जा रहा है कभी हामीन कहा जा रहा है पुरा कुरान नबی करीम शलिल्ल्हीं की अदाओं और ओका लेसा और अबस्वा के उस्वा कोपर ओर पूरा कुरान नाजिल है जिसमें अबस्वा की महबत का जोह भी है आम की सीरत और आपकी तालिमात का जोह भी है उन उम्मतियों के लिए फरमाया कि उनकी कुछ निशानिया हैं उने उन निशानियों पर उन चीजों पर पेरमीटर्स हैं कुछ जिनको अपने उपर उनको रखना होगा कि वो कैसे होते हैं कि कहीं दुशमन हो, कुफार हैं दुशमन है, तो वो सब मुत्तफित होकर उसके खिलाफ इकटे हैं कहीं डे डेर इन کی मसजिद भी बना रखी, वो सब मुहम्मद रूरसुल आखं मैं, हम भी सहाव हैं क्योंकि हमने आका अले सब्सक्राइब को अपना सब कुछ माल लिया है और उनके हालते इमान में उनकी सहबत में उनकी संगत में आज बैटकर मिलाद मना रहे हैं उनके लिए क्या है कि अगर तुम कुफार के साथ सक्त हो ना तो आपस में बड़े रहीम हो वो सक्ती नहीं है वो आपस में एक दूस्ते की लेक पुलिंग नहीं है वो करप्शन नहीं है जूट नहीं है चोड़ी नहीं है हस्त नहीं है बगज नहीं है अनाद नहीं है कीना नहीं है ये सारे रजायल नहीं हैं किन के अंदर जो या रसुलिल्ला के नारे लगा रहे हैं जो लबई की या रसुलिल्ला भी कह रहे हैं जो आका लिए स्थाल को आमदे मुस्तुफा मरहबा मरहबा के नारे भी लगा रहे हैं भी आपकी इजहार प्यार का बहुत जरूरी है भी उसके मताबिक बनाना होगा, क्या करना होगा, कुरान उनको असूल देता है, रुह मा, अबैना हुम, आपस में प्यार महबबत से रो, इसलाम तो ये भी कहरा कर रहा है, तुम उसको भी सलाम करो, जिसको तुम नहीं जाने, तो प्या हुम, तराह, हुम, रुकान, सुजद नहीं, और उनके अमाल ऐसे हैं, जब तुम उनको देखोगे न, वो अल्ला के हुजूर सजदा शुकर अदा कर रहे हूं, जब उनको देखोगे, वो इबादत में मशुगूल, उनका हर अमल, जो आप अभी चोरी का कह रही थी, मैं तो चोरी से बढ़ कर कह रही हूं, वो मुहमद الرसोल ALLAH के साती हैं, उनकी इसमानने वाले, उनका कलमा पढ़ने वाले, उनकी नारे लगाने वाले, उनसे महबबत का इजार करने वाले, वो क्या करते हैं, वो यब तग्वूना, आrás यब्टगून, फदलम मीन اللहिय रिदावना, वो चोटी चोटी नेकियों से, प् किसी भूके को खाना खिला कर भी अल्ला की महबबत की तलाश कर रहे हैं, वो किसी यतीम के सर पर हाथ रख कर भी अल्ला की महबबत की तलाश कर रहे हैं, आप उनका अमल तो देखें, वो सहाबा एकराम जो आका लिए सब्सक्राम के वुजू का पानी नीचे नी गिरने देते अदब का ये आलम है कि वुजू का पानी नीचे नी गिरने देते बाल मुबारिक तर्श्वाते हैं तो वो मुवे मुबारिक टोपी में सी लेते हैं वो सहाबा एकराम जो आका लिए सत्व असलाम के सामने ऐसे बैठते हैं कि जैसे उनके सरों पर परिंदे बैठी हैं अगर हीले तो परिंदे उड़ जाएंगे वो सहाबा एकराम जो आपकी महबत में सब कुछ कुर्बान करने को त्यार है पूरा घर खाली करके ले आती हैं कीपने कि आपके घर में क्या है årँ जो असका सुल है वहाँ सहाबा एकराम उनका अमल देखे आपकी वहाँ मोझेता हैं आपका जेता उनको कुछ करवाएं और इसकी बहुत सारी र्वायात है आप जितनी आप चाहें उसके रेफरेंस ले लें बक्रे जिबा करवा कर उनको गोश्ट तक्सीम करवाया और वो किस खुशी में था अपने मिलाद की खुशी में और उसमें भी जाफत करवाई, खाना तक्सीम करवाया कि मेरे मिलाद मनाने वालो, तुम्हें मेसिज ये है कि मेरे मिलाद मनाओ, मगर सब को उस खुशी में शामिल कर लो सब को, और फिर हज़त हसान बिन साबित की नातें आप अपने कमने मुबारिक बिचा देते थे कि आओ हसान, इस पर खड़े हो जाओ, फिर पड़ो वाहसानु मिन कलम तरकत तुआईली फिर नात पड़ो, नाते नात खानी की जाती थी, जलसे होते थे हज़ू लएस्ट असलाम की आमद की खुशी में, जो अफरीकी लोग आते थे, सियाफ वाम वो गड़े होकर मुहमदुन, अब्दुन, साले के साथ रक्स करते हैं और स्यदा आईशा सिद्धिका को हज़ू लएस्ट असलाम अपने पीछे चुपा कर वो रक्स दिखाते हैं पिर के आप देखो कि ये कैसे मेरी मेरी शान बियान कर रहे हैं क्योंकि अल्ला पाक निफ मया वा रफा अना अला का जिक्र रहती दुनिया तक और बादस दुनिया भी इस दुनिया में भी और और जितनी भी जहान है सब में हज़ू लएस्ट असलाम का जिक्र बलंद होता रहेगा होता रहेगा और करते रहेंगे वो उनको जो आते थे ना कहते थे मुहम्मद अब्दुन सालिय और ऐसे रक्स करते थे तो अस्ताइशा सिद्धिका पीछे चुपकर वो देखती थी उस रक्स को उस खुशी का इजहार करते थे कि ये रक्स हो रहा है किस की खुशी में हज़ू लएस्ट असलाम की आमद की खुशी में जब आमद क्या है विलादत के जब आपकी जियारत कर ली वो ज्यारत के लिए आये तो उनके लिए तो आमद हो गई नए उस खुशी में किया पिर अजुर असलाम जब हिजर्ट करके मदीना पाक तश्रीफ लाए न की आमद उ़ए दर हुई ये वो नगमा था जो फारान की पहारियों में ऐसा गुंजा ऐसा गुंजा कि आज तक गुंज रहा है आज तक हम उन क्यामत की खुशियां मना रहे हैं और ये तलाल बदू अलई ना कि आज तक नात आप अर्दू में पढ़ें عربی में पढ़े, पंजाबी में पढ़े, पश्टों में पढ़े, इंग्लिश में पढ़े, जिसमें भी पढ़े, ये नात, अल्ला की सुन्नत है, इन्नलाह वमलाइकताहु यूसलूना अलनन्नभी या यूह लजीन आमनू सलू अलिए वसल्लिमू तसलीमा, ये मेरे फरिष्टे भी करते हैं, यानि कि मैं एक महफिल उपर भी सजाता हूँ, वो महफिल मिलाद मुस्तिफा है, जो उपर भी सजाए जाती है, और मैं तुम्हें भी हुकम देता हूँ, या यूह लजीन आमनू, जो जो इमान वाला है, जो जो कलमा पढ़ता है, मेरे ये करीम ﷺ पर लाखों बार दूरूदो सलाम के गजरे बेजने चाहिए, आज उनके नाम की नात खानी करें, सना खानी करें, दूरूदो सलाम पढ़ें, वरीबों को खाना किलाएं, जियाफत करें, ये आज का वजीफा है, और ये आज की खुशी है, आज के दिन की फरहत है जो अल्ला पाक ने हमें कुरान के जरीए से और अपने अमल के जरीए से बता है, सुभान आला आपने नात का खिर किया है, तो मैं चाहूंगी मैं विश हमाई साथ मौजूद है, अपनी खुबसुरत आवाज में हमें खुबसुरत नात भी सुना है कुर्बा दिलो जाँ या रसूल अल्लाः करूं मैं आप पर कुर्बा दिलो जाँ या रसूल अल्लाः दिलों में बर दिया है नूर एमा या रसूल अल्लाः या रसूल अल्लाः ना जोहदो पारसाई है ना मगरूरे अबादत हूँ ना जोहदो पारसाई है ना मगरूरे अबादत हूँ तेरा हूँ उम्मती होने पेना जाया रसूल ला तेरा हूँ उम्मती होने पेना जाया रसूल ला मिले जो आपके ना लेनी अकदस सर पे रखने को मिले जो आपके ना लेनी अकदस सर पे रखने को कहेंगे ताजवर मुझे को भी सुलता या रसूल आला कहेंगे ताजवर मुझे को भी सुलता या रसूल आला सफीना जिन्दगी काए तुमारे ही सहारे पर सफीना जिन्दगी काए तुमारे ही सहारे पर नजर तो हर तरफ आता है तुमारे रसूल आला नजर तो हर तरफ आता है तुमारे रसूल आला और बहुत खुबसूरत कलाम बहुत खुबसूरत छेर जिया कुछ गम नहीं मुक्तार है सरकार दो आला हमें क्या फिकर है जब है निगे बाया रसूल आला हमें क्या फिकर है जब है निगे बाया रसूल आला करूं मैं आप पर कुरबा दिलो जाया रसूल आला दिलों में बर दिया है नूर इमा या रसूल आला करूं मैं आप पर कुरबा दिलो जाया रसूल आला परफेसर साब इसलाम महबत का पेगाम देता है महबत भी अल्ला के लिए बुक्स भी अल्ला के लिए आज के दोर में क्या हम एक दुस्रे के साथ महबत से रहते हैं क्या हम एक दुस्रे को बरदाश कर बाते हैं जी सबसे बेहतरीन सबसे खुबसूरत रिश्टा अल्ला के लिए और सबसे बेहतरीन अगर दुश्मनी है वो भी अल्ला की जात के लिए अगर ये खुबसूरत तरीन रिश्टा काइम हो जाए तो काइनात जो है वो जन्नत बन जाएगी अल्ला की जात का मतलब क्या है कि हम अल्ला के लिए करें इसका मतलब यह है कि अल्ला ने अदल का हुकम दिया तो हम अदल जिदर हो उसका साथ दें अल्ला ने लोगों के ओपर करम करने का हुकम दिया तो जहां करम हो करम का साथ दें जहां इनसाफ हो इनसाफ का साथ दें जहां मजलूम हो मजलूम के हक में खड़े हो जाएं जिस जगा के ओपर जो कोई भी ऐसी जायस जरूरत जिस जायस जरूरत की बजा से सोसाइटी के अंदर सकून पहलता हो, अमन पहलता हो, मुहबत पहलता हो, हम उस अमल के हिस्दार बन जाएंगे. अब सहाबा भकाइदा तोर पर, हमारी लिए सबसे खूबसूरत मिसाल मिसाकِ मदीना के बाद, जो है, मवाकातِ मदीना है मक्के से निकले कुछ सहाबा जो हुजूर के हमरा हिजरत करके पहुँचे मदینہ पाक उनके सारे माल असबाब मक्के में रह गए इनके पास कुछ भी नहीं था जब ये मदीने पहुंचे तो ये गरीब थे जो मदीने के अंसारी थे अंसारे मदीना उनको इसलिए कहा जाता है उन्होंने मदद की और ये अंसारी वो लोग थे जिनके अपने मकानाद अपने बागाद सब कुछ था अब एक नया बाई चारा डिवैलब किया जा रहा था सरकार दौालम से ने एक मक्की को और एक मदनी को पकड़ा और का तुम आपस में बाई हो अब दौरे हाजर में भी लफ़ बाई इस्तवाल किया जाता है एक माँ है और उसकी नसल में दो बेटे है या बहन है बाई बहन का ये रिष्टा है अब ये लफ़ सिरब बोले जा रहे है अमली तोर पर इसमें से जो चीजें डिमांड होनी चाहिए वो चीजें पे नहीं हो रही है वो बकायदा तोर पर सुसाइटी में नजर नहीं आ रही अब ये मेरी बहन है एक अमीर बाई है अपनी गरीब बहन को बहन तो बोलता है मगर उसकी मदद नहीं करता एक बाई अमीर हो चुका दूसरा गरीब रह चुका वो उसकी मदद नहीं करता जो गरीब है उसकी मदद ना करना उसके लिए लफ़ बाई बोलना अगर हम इसलाम को मानते हैं तो हमने हकीकत में मानने का हकदा नहीं किया हुजूर ने एक मक्की को मदनी को कलमे की बुनियाद पर आपस में जोड दिया अब जो अनसारी था वो भाई कैसे बना वो भाई ऐसे बना उसने कहा कि तेरे पास मकान नहीं है मेरे मक्की महाजर भाई और भाई वो होता है जो अपने लिए पसंद करें वो ही अपने भाई के लिए पसंद करता है तो कहा कि मेरे लिए मेरी महबत मेरा मकान है तो अपने मकान के दो टुकड़े किये का कि इस में से जो टुकड़ा तुझे पसंद है वो मकान तेरा अपने माल के दो हिस्से किये का इस में से जो माल तुझे महबूब है वो माल तेरा ये नहीं का कि ये माल मैं रखता हूं मैं चुक्छे मालिक हूं और इसके बाद जो बच गया वो तेरा अनसार के लोगों ने बताया कि अल्ला के नाम पर बाई बनने का अदब और एसास और हया क्या है दोरे हाजर में ये रिच्टे लफजों में बाकी है अमल में दम तोड़ चुके एक अमीर हो जाता है उसकी कोटी बन जाती है उसके पास वसायल होते हैं वो अपने ही मूँ बोले यहनी हम हकीकी बाई को भी मूँ बोला बाई ही समझते है हम समझते हैं कि बाई अल्ला ने मुझे दौलत दे दी ये दौलत मेरी वो पीछे रह गया यह उसका नसीब है मैंने ठीका लिया है कि मैं उसकी मदद करूँ अगर हमने लफ्स बाई जिन्दा करना है तो हमें फिर सहाबा की तरफ देखना होगा सहाबा जो अपने लिए पसंद करते थे वही अपनी बाई के लिए पसंद करते थे हता कि एक घजवा के अंदर ये बाई चारा हमें कैसे नज़र आता है कि जब इनसान हालत नज़ा के आलम में होता है हालत नज़ा में इनसान अगर प्यासा हो तो ये सोचता है कि अगर समंदर भी सामने आ जाए तो सारा पी जाएगा हालतِ نزہ کی پیاس बहुत ज्यादा इनसान को शदीद तकलीफ देती है और डिमान ये होती है कि समंदलों के समंदर पी जाओंगा उन लम्हों के अंदर भी सहाबा एक दूसरे के साथ बाई चारा कैसे काइम करते है कि एक तरफ एक बाई ने कि मुझे पानी पिलाओ पानी वाला उसके पास पहुंचता है और जैसे उसे पानी पिलाने लगता है दूसरी तरफ से ओवाज आती है कि मुझे पानी चाहिए और वो भी हालतِ नजा में है इस हालतِ नजा के भाई बाई ने अपने दूसरे बाई के लिए क्या किया? उसने का मुझे छोड़ो जाओ जाके उसे पानी पिला दो ये है बाई चारा और उसने एक और ने अवाज लगा दी ये दूसरे सहाबी के पास पहुंचता है उसने अवाज लगा इए मुझे पानी चाहिए उसने का कि मुझे छोड़ो मैं अपने कुर्बानी देता हूँ मेरे बाई को पानी पिला दो इसलिए कि हुजूर ने एसास बेस और बुनियाद ये बना दिया जो तुमें खुद महबूब है अपने बाई के लिए वही बसा लिको अगर ये पैरामिटर्स हम अपने मामलात के अंदर अपने दिल औ जान के अंदर इन चीजों को बसा लें ये जो आपने संगत मैफिल सजाई है बड़ी खुब सूरत है इस हवाले से के हुजूर ही का मिलाद है हुजूर ही की बातें हमें बदल सकती है हम असल में अंदे हो जाते हैं ये अच्छा है मेरे साथ मैं अच्छा हूँ ये बुरा है मेरे साथ मैं बुरा हूँ हमारा अपना रंग कोई नहीं रहा हमारा इसलामी एक रंग था इश्क-े मुस्तफा का एक रंग था वो रंग इतना पुखता था कि अगर बुरा भी है कोई शख्स तो मैं उसके साथ बुरा ना बनू हुजूर ने बड़ी खुबसूरत इस हवाले से बाईचारे के हवाले से मिसाल दी हुजूर ने फरमाया कि बताओ कौन सा दरख्त है जिसके पत्ते कभी गिरते नहीं साबा कहते हैं हमारे दिल में ख्याल आया कि खजूर का दरख्त है जिसके पत्ते सारा साल गिरते नहीं है मगर अदबन चुप रहे का आला उसका रसूल ज्यादा बेहतर जानता है या रसूल आप खबर दीजिए حضور نے فرمایا کہ کھجور کا درخت ہے جس کے پتے کبھی بھی نہیں گرتے حتیٰ کہ لوگ جاتے ہیں اس کو پتھر مارتے ہیں مگر وہ اپنی چھاؤں روکتا نہیں وہ پتھر کھا کے بھی دیتا کیا ہے پھل دیتا ہے تو فرمایا کہ مومن کی مثال کھجور کے درخت جیسی ہے وہ اپنے بھائی کے لیے چھاؤں بن جاتا ہے وہ اس کے لیے پھل تقسیم کرنے والا بنتا ہے فرمایا اگر تم سے تمہارا بھائی مال طلب کرتا ہے دے دو تاکہ رشتہ برقرار رہے آج سب سے بڑی جو ہماری آپس میں خاندانوں کے ٹوٹنے کی جو بڑی بجا بن چکی ہے وہ یہ کہ ہم مال ہی کے اوپر تو ٹوٹ رہے ہیں یہ مال میرا ہے یہ مال میرا ہے سب سے بہترین بھائی وہ ہے جو اپنے بھائی کا حق بن رہا ہو وہ اسے وہ بھی دے اور پھر اس کے بعد اسے زائد دے اگر ہم خاندانوں کو دوستی کو بھائی چارے کو زندہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایسار اور قربانی اور حضور کی ان باتوں کو جو تمہیں پسند ہے اپنے بھائی کے لیے پسند کرو یہی وجہ ہے صحابہ جب کوئی اچھا کپڑا خریب تھے تو سب سے پہلے خیال کیا تھا کہ بھائی کو کپڑا دوں گا بہن کو کپڑا دوں گا بھائی چارے کا مطلب یہ نہیں کہ بہنوں کو اگنور کر دو بہن ہر صورت میں اپنے بھائیوں کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے یہ آئے گا اس کے ہاتھ میں میرے لیے کچھ محبت ہوگی وہ اگرچہ مالدار کتنی کیوں نہ ہو اصل مال نہیں ہوتا اصل میں جو حدیعے ہوتے ہیں توفے ہوتے ہیں حضور نے فرمایا یہ دیا کرو اور اس سے محبت آپ اس میں پیدا ہوتی ہے اللہ کہے کہ یہ اسلامی کلچر ہمارے اندر بلکل صحیح ہے عائشہ صاحبہ آپ سے بھی یہی بات کرنا چاہوں گی کیا آج کے دور میں ہم محبت سے رہتے ہیں کیا ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں کیونکہ اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ لڑائیاں ہو جاتی ہیں ہم کئی کئی سالوں تاکھ ایک دوسرے سے بات ہی نہیں کر پاتے تو کیا کہیں گے اس بارے میں آپ میں اسی بات کو آگے بڑھاؤں گی قرآن حکیم اللہ پاتھ نے اشارت مائے وَتَعَوَنُوا الْبِرِّ وَالْتَقْوَى وَلَا تَعَوَنُوا الْاِسْمِ وَالْعُدْوَانِ کہ نیکی اور تقویٰ کے کاموں میں ایک دوسرے کے معاون بن جاؤ مددگار بن جاؤ اور جہاں کہیں تم دیکھو کہ میرے یہ جو میرے ساتھ ہے یہ برائی میں جانے لگا ہے یہ گناہ کرنے لگا ہے یہ غلط کام کرنے لگا ہے تو اس کی مدد نہ کرو اس کے معاون نہ بنو بلکہ اس کو روکو اس کو آویر کر دو کہ بھئی جو تم کام کرنے جارہی ہے یہ تمہارے لئے غلط ہے لیکن کس کی کرنی ہے جو وہ نیکی کا کام کرنے جا رہا ہے وہ جو اچھا کام کرنے جا رہا ہے ابھی آپ کہیں کہ آج ہم محبت بانٹتے ہیں کیا کرتے ہیں ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے ہم کسی کی اچھی بات دیکھیں کسی کی کوالٹی دیکھیں کسی کے اندر کوئی ابیلیٹی دیکھیں تو ہمارے اندر یہ ہوتا ہے کہ ہم اس سے وہ چھین لیں ایک معاشرہ نفسہ نفسی کا عالم ہے یہ معاشرہ ہمیں اس معاشرے کے اندر بے شک بہت سارے اچھے لوگ بھی موجود ہیں لیکن ہمیں اوورال اس معاشرے کی اس کیفیت کو دیکھنا بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اتنا کسی کہاں کو کام والی ہے تو اس پر ظلم ہو گیا تشدد ہو گیا اس وہ یہ آ رہا ہے کسی مزارے نے کوئی وہ بیٹے نے عام توڑ لیا تو اس کو درخت کے ساتھ الٹا بان دیا ہے یعنی کہ تشدد کی عدم برداشت کی اتنی مثالیں اب قائم ہونا شروع ہو گئی ہیں معاشرے کے اندر جو مکھی ہم نے تھام کے رکھنی تھی نا رسی وہ رسی ہم نے چھوڑ دی کہ یہ رسی تھی اس کو تھامے رکھو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے فلاح پا جاؤ گے لیکن اسی رسی کو اگر چھوڑ دو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے بھٹک جاؤ گے اور وہ رسی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اکرس وہ عصوہ ہے ان کا وہ دیکھیں ان کے پاس ایک بدو آتا ہے نا وہ آپ کی چادر کو کھینچتا ہے زور سے کہ ایون کہ آپ کے گلے مبارک پر نشان پڑ جاتے ہیں کھینچ کہتا ہے محمد مجھے بھی دو یعنی کہ آپ نے اس کو ڈھانٹا نہیں ہے ڈپٹا نہیں ہے کہ پھر تم کیا کر رہے ہو صحابہ اکرم بھاگتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے تو آپ اشارہ کرتے ہیں کہ نہیں اسے تو نہیں خبر کہ ان کو کیسے بلانا ہے انہیں ایٹیکیٹس کا نہیں پتا انہیں مینرز کا نہیں پتا لیکن اس لاعلمی کی وجہ سے میں اس کے اس جذبات کو ان فیلنگز کو ہرٹ نہیں کر سکتا کیونکہ میں تو رحمتِ عالم ہوں میرا کام نہیں ہے ہٹ کرنا میرا کام ہے سینے سے لگانا آپ اس کو بھی سینے سے لگاتے ہیں آپ ایک بڑی عورت کے بیمار کافر مائی کی گھر میں جا کر جھاڑو لگاتے ہیں اس کے گھر کا کورا کرکٹ اٹھا کے جو آپ پر کورا پھینکتی تھی آپ اس گھر کے اندر جا کے صفائی کر کے اس کورے کو اٹھا کر بھائی پھینک دیتے ہیں آپ اپنے کندوں پر اٹھا کر اناج اس کے لیے لے کے جاتے ہیں آپ اس کو پانی پلاتے ہیں اس کی عیادت کرتے ہیں یعنی کہ آپ کا عمل یہ ہے کہ آپ کا ہمسائے کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر تمہارا ہمسائے بھوکا سو گیا تو اس کا بھی تمہیں حساب و کتاب دینا پڑے گا یعنی کہ اس کا یہ حدیث پاک اصل میں اس طرف اشارہ کرتی ہے کہ تم لا علم نہیں رہ سکتے وہ بھی آپ کہہ رہے تھے نا کہ میں نے کوئی ٹھیکہ اٹھایا یہ ایک لفظ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر سانو کی ہمیں کیا ہمارا تو ٹھیک ہے ہم تو ٹھیک یہ اسلام نہیں ہے اسلامی معاشرہ یہ نہیں ہے اسلامی کلچر یہ نہیں ہے اسلام نے تو آپ کو ایک جسم کی طرح بنایا ہے آقا علیہ السلام نے فائد کہ یہ ایک جسم کی طرح ہو تم جس کے ایک اس کو کوئی تکلیف پہنچے تو اس کی جو پین ہے اس کی جو فیلنگز ہے وہ پورے جسم میں آنی چاہیے یہ نہیں کہ میرے ایک محلے میں ایک مسلمان بھائی میرا بھوکا سو رہا ہے اور میں کہوں میں تو پیٹ بڑھ کے کھا رہا ہوں نہیں تمہیں اس کا حساب و کتاب دینا پڑے گا کہ تم کیسے پیٹ بڑھ کے سوز کھا سکتے ہو جبکہ تمہارا بھائی بھوکا سو رہا ہے یادت کرنے کو ثواب دے کہہ دیا کہ جو یادت کرنے جاتا ہے اس کے اتنے گناہ بخش دیے جاتے ہیں وہ جتنے قدم چل کر جاتا ہے اتنی اس کے معافی مل جاتی ہے اتنی اس کو نیکیاں مل جاتی ہیں یہ کیوں نیکیاں بانٹی جاتی ہیں اس لیے بانٹی جاتی ہیں کہ تاکہ آپس میں رواداری اور محبت بڑھ جائے اس لیے تو کہا ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو معاون بن جاؤ ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جاؤ جہاں تم جڑتے نہیں ہونا وہیں پر یہ بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں وہیں پر فساد شروع ہوتے ہیں وہیں پر فتنے شروع ہوتے ہیں وہیں لوٹ مار شروع ہوتی ہے وہ جو نفسہ نفسی کا عالم پتہ نہیں تب ہونا تھا ہمارے ہاں تو آج ہی ہو گیا ہے ہم تو جاتے بس ہمیں مل جائے کسی اور کو ملے یا نہ ملے آج محبتیں بانٹنے کا وقت ہے پیار بانٹنے کا وقت ہے برداشت کرنے کا وقت ہے مسکرانے کا وقت ہے ایک دوسرے کو مسکرا کر دیکھنا بھی عبادت ہے کسی کے خندہ پیشانی سے ملنا بھی عبادت ہے پتہ نہیں ہم عبادت کو اسلام کو ایک کوزے میں بند کرنا چاہتے ہیں ہم جائے نماز کا اسلام بنانا چاہتے ہیں بس جس نے اٹھ کر جائے نماز پر کھڑا ہو گیا اس نے نماز پڑھ لی شاید یہی مسلمان ہیں باقی آپ کرپشن کریں آپ چوڑی کریں آپ دہشت گردی کریں آپ تشدد کریں آپ گنہ گردی کریں آپ فساد پھلائیں آپ فتنے کریں آپ کسی کا دل دکھائیں آپ کسی پر ظلم کر دیں کسی کی زمین چھین لیں کسی سے کھانا پینہ چھین لیں آپ حقوق و فرائز کا خیال نہ رکھیں لیکن نماز پانچ وقت کا پڑھتا ہے اس لئے شاید یہ اسلام ہے نہیں اسلام یہ نہیں ہے اسلام یہ ہے کہ وہ تمہارے حقوق اللہ ہیں وہ تمہارا اور اللہ کا معاملہ ہے تمہارا احسان نہیں ہے کسی کے اوپر کہ تم نماز پڑھے تمہارا اللہ کے ساتھ تمہارا معاملہ ہے تم راتوں کو جاگتے ہو عبادت کرتے ہو اتنے حج کر لیے اتنے میں نے جینا وہ عمرے کر لیے یہ ساری جو کاؤنٹنگ تم کرتے ہو یہ تمہارے لیے ہے تمہاری ذات کے لیے پتہ نہیں اللہ وہ بھی قبول کرتا ہے یہ نہیں کرتا مگر جو تم اللہ کے بندوں سے پیار کرتے ہو تم میں سے بہترین وہ ہے جو اللہ کے بندوں پر رحم کرتا ہے تم میں سے بہترین وہ ہے جو اللہ کے بندوں سے پیار کرتا ہے تم میں سے بہترین وہ ہے جو ان کو بھوکوں کو کھانا کھلاتا ہے تم میں سے اچھا وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں یعنی کہ اسلام تو یہ ہے کہ تمہارے تم بولو اور لوگ تم سے پیار لیں تم سے محبت لیں کسی کے لئے برا نہ سوچو کسی کے لئے غلط نہ سوچو کسی کے لئے ہمیشہ کے لئے زندگی میں اصول بن گیا ہے کہ نیکی اور خیر اور اچھائی اور بھلائی یہ سوچو بھی اور کرو بھی یہ نہیں ہے کہ تم مسلحے پہ کھڑے ہو کر لوگوں کے لئے برا سوچتے رہو یہ ایک دکھ کی اور تکلیف ایک ایسا فیس ہے چہرہ ہے معاشرے کا जिसको हम शायद देखना नहीं चाहते हम अच्छी बातें कर सकते हैं हम अच्छा बोल सकते हैं मगर हमारा अमल हमारा किरदार हमारे लफजों से बिल्कुल मुख्तलिफ है हम अच्छा लेक्चर डिलिवर कर सकते हैं हम यहां बैठकर बहुत खुबसूरत बातें कर सकते हैं लेकिंग जिसको इल्म है और वो भी ऐसा करे तो उसको वो फिर आप देखें आबू जहल क्यों अबू जहल हुआ हलाके वो कुरेश मक्का का सबसे पड़ा लिखा और सबसे मुतबर सरदार था मगर वो क्यों अबू जहल हुआ क्योंके वो जानते हुए भी शौर रखते हुए भी देख भी रहा है सब कुछ है मगर अंजान बन गया है इसी अंजान पन को इसलाम जायस करार नहीं देता और कहता है जो जान गए हो उस पर अमल करो बेशफ जो जान गए हो उस पर अमल करो तो अमल करना बहुत जुरूरी है। माईसा मौजूद हैं हाफिस मुहमद सब्द्रकादरी मैं चाहूंगी बारगे रिसालत में नात का हदिया पेश करें। लेके पहलू में गमें उमते नाताराएं लेके पहलू में गमें उमते नाताराएं लेके पहलू में गमें उमते नाताराएं उमती उमती कहते हुए सरकाराएं उमती कहते हुए सरकाराएं सुनके सरकार मदीना की विलादत की खबर सुनके सरकार मदीना की विलादत की खबर हर कुनागार पुकारा मेरे गम खबर हर कुनागार पुकारा मेरे गम खबर सरकाराएं उमती उमती कहते हुए सरकाराएं फर्षे वालों के मुकदर का सितारा चमका फर्षे वालों के मुकदर का सितारा चमका शोर उठा शोर उठा के गरीबों के मददगाराएं शोर उठा के गरीबों के मददगाराएं उमती उमती कहते हुए सरकाराएं माईशाला सुछाला क्या कहना चाहेंगे क्या मैसिज देना चाहेंगे आज के दिन के हवाले से बिसमिल्ला रर्माद रर्म सारी काइनात के लिए रहमत है हुजूर के वजूद अथर से काफरों को भी फैस मिला एजे मुस्लिम नभी अकरम का हर उमती इसी रहमत का उसके अंदर कुछ नकुछ अक्स पाया जाना चाहिए हम आज मिलाद जुमना रहे हैं तो अलहमदुल्ला हुजूर की आमद की हर बंदे को खुशी होनी चाहिए और कुरान करीम में अल्ला पाग ने हुकम दिया फल्यफरहू खुशियां मनाओ खुशियां मनाते मनाते हकीकी खुशी की तरफ हमें सफर करना चाहिए वो हकीकी खुशी क्या है मौमिन सचा होता है मौमिन कभी भी बद्द्यानती नहीं करता मौमिन जूटा नहीं होता मौमिन फित्रे नहीं फिलाता मौमिन जहां भी होता है लोगों के लिए बाइसे नफ़ा होता है मौमिन का करेक्टर कभी भी किसी के निक्सान का सोच नहीं सकता हमने गलियां बाजार सजाए वजा आमद-े-मुस्तफा है हुजूर ने हमें अपना किरदार सजाने का हुकम भी दिया हम अपने किरदार को भी सजाएं सच से, अमानत और दियानत से, सफाही और सुतराई से, डिसिप्लन से हम नमाजों से अपना किरदार सजाएं, हम रोजों से अपना किरदार सजाएं हम गरीबों की खिदमत करने से अपना किरदार सजाएं जो ताकतवर है वो कमजोरों के ओपर जल्म ना करें वो रहम करने से अपना किरदार सजाए जिनके पास माल और दोलत है वो अपने लोगों के अंदर तक्सीम करें और हुजूर की आमद के दो तबकात थे जिनके ओपर बहुत ज़्यादा करम हुआ नमबर वन खवातीन औरतों को हुजूर के आने से वरासत में हिस्सा मिला आमद के ओपर कुरान ने कहा खुशखबरी है बेटी की पेदाश रहमत है हुजूर ने फरमाया कुरान ने कहा खुशखबरी है और इसके बाद वरासत में हिस्सा मिला निकाह के अंदर इसको हक मिला, मर्जी से निकाह करे, हक महरी से अता किया गया, इल्म के अंदर मर्दों जैसा इसका हिस्सा है, वरासप में इसका हिस्सा है, ये गवा बन सकती है, ये किसी भी मेदान में इसे पीछे खेंचा नहीं गया, सियासत के अंदर, मामलात के अंदर, म जैसे खुद कपड़े पहनते हो इने पहनाओ और जैसे तुम्हारी रहाइश है उसी तरह कोटियों में सरवन्ट कौार्टर का इसलाम में कोई तसबर नहीं तुम्हें अपने लिए अच्छा मकान चाहिए मुलाजम को भी अच्छा मकान दो क्यूंके वो तुम्हारा मा तहत ह और हुदूर ने जब ये इलानात किये तो उत्वा, शैबा, अबुजहल ये सारे के सारे परेशान हुए भुतों के सामने गए और कहने लगे इस से मालिक तो मालिक नहीं रहेंगे के मालिक और मुलाजम एक जैसे कपड़े पहने और ओरतें जिनकी इज़त ही कोई नहीं थी जब चाहते जिदर चाहते इनको तक्सीम कर देते अब इनको बकाइदा तोर पर मर्दों जैसी इज़त, अदब और इहतराम हमारे लिए नामुम्किन है आज जिस दोर में हम जिन्दा हैं, कहीं वही पुरानी जहालत हमारे अंदर आ तो नहीं रही हमने मिलादे मुस्तफा से अपनी कुछ ना कुछ अकाउंटिबिलिटी करनी है, अपने आपको हुजूर की सीरत के रंग में रंगने के लिए दौा करनी है, मेहनत करनी है, मुछ बसुरत दिन है और आज का जो पेघाम हम क्या पेघाम दे सकते हैं, आज का दिन तो खुद एक बहुत बड़ा पेघाम है, और एहदे वफा का दिन है, कि आज तजदीदे एहदे वफा का दिन है, यूं कहें तो ज्यादा बेहतर, कि आज हम बैठकर अपने नबी करीम साल जो हमने वादे की, जो हमसे वादे लिये गे, हमने वादा, वो जो जितनी खसूसियात बताई, वो हमारे वादों का हिस्सा है, कि हम अपने किर्दार को सवारेंगे, हम अपने रूख को सवारेंगे, हमारा कल्ब और बातिन है, वो एक होगा, ये नहीं कि हम जाहिर और बातिन میں ظاہر میں کچھ ہوں باطن میں کچھ ہوں आप देखें ना कि अगर कुछाने हकीम को देखें कि कुछाने हकीम कब मेसीज ए इमान वालों की निशानिया बताईं कुफार की दो तीन आयात में निशानिया बताईं मनाफ़कें के लिए पूरी तेरा आयतों के उपर उनका जिक्र किया क्योंकि अगर इसलाम को खत्रा है अगर मौशरा बिगरता है मौशरे के अंदर बिगार है तो वो इस तबके की वज़ा से और वो मनाफिकत निफाक हर एक अंदर है हमें सब को आज ये जो तजदीदे एहदे वफा का दिन है ना अपने आकर से अपना जो कुछ हमने अपना जाहिर बनाया हमारा बाक्तिंग भी ऐसा है हमारे हाँ बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो है ना वह मुबलिगीन का भी है बड़ी मैं बुड़ा इसको एक बड़ा ये बिटर रियालिटी है लेकिन हमें वेश्कर लिए मैं खुद भी एक मेसिज दे रहे होते हैं आप एक मुबलिग होते हैं हमारे हाँ यह भी कि हम भी पिक्चर का एक रुख बड़ा खुबसूरत दिखा देते हैं दूसरा नहीं भी खाते हमारे दो तरह के तालुक है अपने आका लिए सब्सक्रा के साथ एक हमारा हुबी और इश्की और दिली तालुक है एक हमारा उनके साथ तालिमाती तालुक है हमें इन दोनों तालुकात को साथ साथ लेकर चलना है हम यह नहीं कर सकते कि आका लिए सब्सक्रा तो एक चका फर्मा रहे हैं कि अगर फातिमा बिनते मुहम्मद भी चोरी करेगी तो उसके हाथ काड़ दिये जाएंग जन तबकात को आकाञा स्ब्सक्राइब की आमद ने खतम कर दिया था आज उनी तबकात में हमने इस माश्रे को तकसीम कर दिया है और मैं इतनी इस पर ये लिए ख्राण पाक की इस आयत को ज़रूर सब्द करूंगी कि इस मेसेज के साथ कि एम कुन तुम तो हिब़ून लल मेरे महवوب صلی اللہ علیہ وسلم की इतबा में आ आ जो उनकी पैरवी में आ जो उनकी इतबा करो और जब तुम इनकी इतबा करोंगे ना, चाहे वो मिलात का दिन हो आज सिर्फ आज 12 लंवल का दिन नहीं हमारी जिंदगी में हर दिन 12 लंवल क्यूंकि हर दिन हमें आका अलिषतु ऐस्सालं की आम्मद और आका अलिषतु ऐस्सालं की मुजूदगी उनकी प्रिज्नस का इहसास रखना है के हमें कोई देखने वाला है, हमें कोई च copyright करने वाला है उनके सात हमारा है, तो जब आप इनकी पैरवी में आ जाते हैं, उनकी इतबा करते हैं, उनको फॉलो करते हैं, तो फिर वो जो मकसद ह्यात है, युहूबीकुमुल्ला, वैखिल्लाकुम्दूंुबखुमु resultUMु wykonost 하나 रहिम, पिर वैद अक्ञतु आउत है, तुम्हें दुन कर्म लेते हूं बहुँ सुक्रिया परफेसर आईशे साहिबा आंपका अधी शुक्रिया प्रायम की के एक्तितम में अपसे नाता हुप मॉहमेंद सिधियाओं आपका भो शुक्रियाओं आपकोश मेंमें एफ्यारी अधा सचाहिए थी अला से दुआ गों है कि हमारी इस कोशिश को अपनी बारगाव में कबूल फरमाए आप सब खुश रहिए अपना और अपने प्यारों का बहुत जादा ख्याल रखिए आलाहाफिज खाली नमोडी ओ तैबादे सायां जग छड के सारा तेरे दर्टे आयां तेरे मंग तैबादे सायां जग छड के सारा तेरे दर्टे आयां तेरे मंग तैबा रुतबा कमाले कोई या वैसे हो कोई बिलाले शायां तो वद के हो तेरियां गदायां शायां तो वद के ओ तरियां गदायां जग छड के सारा तेरे दर्टे आयां रबदा तु जानी रबदा अभीबे दुखियां बिमारां दे दिल दा तबीबे दिदार तेरा हो सडियां दवायां जग छड के सारा तेरे दर्टे आयां पंजतन दसद का सन खेर पावी वक्ते लिजाद ओ मुक्डा विखावी एवे ने सोडा हो तेरे नाल लायां जग छड के सारा तेरे दर्टे आयां वस्दार शाला तेरा सताना तेरा प्यार मंगे ओ छड के जमाना तेरा प्यार मंगे ओ छड के जमाना एवे ने सोडा हो तेरे नाल लायां जग छड के सारा तेरे दर्टे आयां खली ना मोडी हो ते बादे सायां जग छड के सारा तेरे दर्टे आयां वस्दार शड को तेरे द değild sitting मोडे उन जढ को प्यां झाउ सिपोसे टेवे चल के सरें आया गप की जजिता प्यां और जिता खड के सारा फड़ता मोड का प्या ड़ता यहाँ बग्र रहता रहता आयाष स 항व माना